हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well. प्यारे दोस्तों, ये यूजीसी के चेयरमैन, अभी करंट चेयरमैन ममीदला जगदीश कुमार, आपको पता ही होगा, इन्होंने CUET UG form के रिगार्डिंग बहुत सारे ऑफिशियल अपडेट्स जारी किए हैं। चूँकि फॉर्म तो अभी आपको नहीं दिखेगा, लेकिन ये सब अपडेट्स आप देख लो और समझ लो, चूँकि आपके ये ही काम का है, ये बेसिक है। Announcement and CUET UG online submission of application form for Common University Entrance Test 2023 for admission to undergraduate programs will start tonight. Last date भी इन्होंने दे दिया है 12 मार्च, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये थ्रेड है, ट्विटर जो बच्चे यूज़ करते होंगे वो जानते होंगे। Announcement of the city of the examination on thirtieth April 2023। आप जो एग्ज़ाम सिटी आप सेलेक्ट करोगे उनमें से आपका कौन सा एग्ज़ाम सिटी होगा ये 30 अप्रैल तक आपको पता चल जाएगा। उसके बाद एडमिट कार्ड जो है आप एनटीए की वेबसाइट से सेकेंड वीक ऑफ मई से जुलाई मई से डाउनलोड कर सकते हो। डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो 21 मई ऑनवर्ड्स है, मतलब 21 मई के बाद आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा। तो अभी से अगर आप देख लो तो फरवरी टू मार्च, मार्च से अप्रैल, अप्रैल से मई, कंप्लीटली थ्री मंथ्स ही लगभग बचे हैं, three months and half month और ले लो, साढ़े तीन मंथ। तो अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हो तो हमारे आप पेड कोर्स से जुड़ सकते हो। कई वीडियोस में हमने उस पेड कोर्स के बेनिफिट्स बताए हैं। अभी 50% ऑफ भी चल रहा है। अगर आप चाहते हो ज्वाइन करना तो टीचमिंट एप्लीकेशन है, उस पर आपको मेंटरिंग दूंगा मैं, मेरी पूरी टीम है वो आपको मेंटरिंग करेंगे, आपको समझाएंगे कैसे फॉर्म भरना है, कहाँ भरना है, कौन-कौन से सब्जेक्ट भरना है। लाइव क्लासेज हमारी चलती है, स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा, रिकॉर्डिंग सेक्शन मिल जाएगा जिसमें आप जितने भी बार चाहो रिवाइज कर सकते हो। मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा, असाइनमेंट आपको दिए जाएंगे ताकि आप होमवर्क करके आओ तो अगले दिन टेस्ट डेली और वीकली दोनों है हमारे पास। और बहुत ये कम फी पे है, 50% डिस्काउंट, 50 टू 60% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और अगर आप वीकली फाइनेंशियली आप वीक हो, है ना, वीकली बैकग्राउंड से हो फाइनेंशियली, तो आपको और भी डिस्काउंट हम प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो चैनल से जुड़े रहिए हमेशा। आगे देखते हैं न्यूज़ को। अगर आप ये ऑफिशियली ट्विटर हैंडल देखना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वहाँ पे हम आपको भेज देंगे, आप देख सकते हो। अब देखते हैं आगे, ये तेरह लैंग्वेज में होगा, आप जो भी लैंग्वेज में देना चाहते हो वो आप दे सकते हो। उसमें कुछ कुछ चीज़ें स्पेशल की गई हैं इस बार भी, जैसे सेक्शन वन ए, देखिए आपको पता है सेक्शन वन जो था वो लैंग्वेज का पेपर था। इसमें पहला जो है ग्रुप, चूँकि यूजी का ये फॉर्म है तो पहला ग्रुप हिंदी, इंग्लिश, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, ये उन बच्चों का है जो जनरलाइज्ड है, मतलब उनको लैंग्वेज पेपर ही देना है। लेकिन दूसरा ग्रुप वन बी जो होगा वो क्या होगा, वो जिनको ऑनर्स करना है, जैसे जर्मन, फ्रेंच, जो वो पढ़ना चाहते हों, ठीक है, जो वो लेना चाहते हो, तो ये दो कैटेगरी की गई है इसमें। बात समझ में आ रहा है आपको?
And section two has 27 domain subject. तो पहले फॉर्म आ जाने दीजिए, मैं एक एक चीज़ क्लियर करके आपको बताऊंगा कि कौन सा डोमेन आपके लिए है। सारे डोमेन की पढ़ाई भी होगी, आपको टेंशन नहीं लेना है। Section three general test, section three जो है वो क्या है, वो है जनरल टेस्ट। एक candidate can choose maximum of ten subjects from all three sections. तीनों सेक्शन से आप ज़्यादा से ज़्यादा दस सब्जेक्ट चूज कर सकते हो। मतलब मान लो आपने एक बैकअप के तौर पे पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये चार पांच सब्जेक्ट ले लिए और एक लैंग्वेज तो ऐसे भी हो गया और एक जनरल टेस्ट आपका हो गया। तो कितने हो गए आपके, अगर सब जोड़े तो सात आठ हो गए। तो ऐसे करके ज़्यादा से ज़्यादा दस ले सकते हो आप। Examination will be conducted on multiple days in three shifts, याद रखिएगा, depending on the number of candidates and subject choices. Candidates can apply for CUET UG through online mode, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। In case of any candidate faces difficulty in applying for CUET UG twenty three twenty three, he or she may contact at, ये कॉन्टैक्ट नंबर आप प्लीज़ इसको नोट कर लो, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आपके कुछ तो काम आएगा ही। तो यही था इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आप ज़रूर देखिए इन चीज़ों को। Thank you so much.